बहुत लोगों को मावा लाने के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है या कभी आसानी से मिलता नहीं है, लेकिन मिल्क पाउडर इजीली हर मेडिकल शॉप या ग्रोसरी शॉप पर अवेलेबल है। तो आज मैं इसी मिल्क पाउडर से हलवाई से बेहतर gulab jamun बनाकर दिखाऊंगी। फ्रेंड्स एंड फैमिलीज, मैं हूं सिंपल और आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन पर क्लिक करें। इंस्टेंट मावा बनाएंगे और वो भी मिल्क पाउडर। एक नॉनस्टिक पैन में डालें दो टेबलस्पून देसी घी, ऐड करें हाफ कप मिल्क और चलाते हुए डालें डेढ़ कप मिल्क पाउडर। अच्छे से मिक्स करें, ये तो लम्स पड़ जाएंगे। एक बात का ध्यान रखें कि इसे कंटिन्यूअसली चलाते रहें, छोड़े नहीं। इसे ऐसे ही पकाएं, आप देखेंगे कि ये इकट्ठा होता जाएगा। इकट्ठा होते ही इसे एक थाली में डाल दें। अब चाशनी रेडी कर लेते हैं। पैन या कढ़ाई में डालें हाफ कप पानी और ऐड करें टू एंड हाफ कप चीनी। के साथ ही डालें हाफ टी स्पून इलायची पाउडर, हाफ टी स्पून गुलाब जल और थोड़ा केसर के धागे। इसे मिक्स कर लें और चार से पाँच मिनट तक इसे पकने दें। तब तक पकाएं जब तक कि चाशनी में चिपचिपापन ना आ जाए। जैसे रिफाइंड ऑयल होता है ना, चिपचिपा जैसा, बस वैसा ही बन जाना चाहिए। हमें इसका चाशनी गाढ़ा नहीं करना है, नहीं तो gulab jamun के अंदर तक चाशनी नहीं जाएगा और gulab jamun अंदर से हार्ड बन जाएगा। चाशनी रेडी है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। देखिए चाशनी बिल्कुल भी थिक नहीं है, ये एकदम परफेक्ट है। इसे थोड़ा ठंडा होने दें, तब तक हम बाकी के प्रिपरेशन कर लेते हैं। तड़का पैन में मैंने लिया है वन टीस्पून देसी घी, में डालें वन फोर्थ कप दूध, दो टेबलस्पून सूजी या रवा ऐड करें स्टर करते हुए। दूध में ही अच्छे से पका लेना है। पकते पकते देखेंगे कि ये थिक हो जाएगा। देखिए इस मावा वाली थाली में डाल दें और ऐड करें थ्री टेबलस्पून मैदा और वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। इन सबको बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करें। हाथों से इसी तरह से चार से पाँच मिनट तक मथना है इसे। हमें इसका एक स्मूथ और सॉफ्ट डो चाहिए, इसमें कोई भी क्रैक्स नहीं होना चाहिए, नहीं तो gulab jamun हमारे बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। ये देखिए ये एक सॉफ्ट डो जैसा बन गया है। gulab jamun बनाने का डो हमारा रेडी है। थाली में साइड रख दें और इसी में ले लें पंद्रह से बीस ये गोली मिठाई, मार्केट में आसानी से मिलता है। इसमें डालें केसरिया फूड कलर और थोड़े केसर के धागे, इसे मिक्स कर लें। गोली मिठाई केसरिया रंग का हो जाएगा। अब gulab jamun के डो में से एक छोटा पोर्शन लेकर इसका एक पेड़ा बनाएं। इसमें ये केसरिया गोली को स्टफ करें। एक से दो केसर के धागे भी डालें और इसका एक बॉल बना लें। ध्यान दें क्रैक्स नहीं पड़ना चाहिए।
अब इसी तरह से सारे बॉल्स बनाकर रख लें। इस डो से 22 gulab jamun बन जाएँगे। अब एक पैन में तेल गरम करें। ध्यान रहे, तेल ज़्यादा गरम नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये ऊपर से एकदम ब्राउन और अंदर से हार्ड हो जाएगा। लो फ्लेम पर ही इसे एक एक करके डालें। एक साथ बहुत सारे नहीं डालें, दो से चार डालें और थोड़ा चला लें, फिर दो से चार डालें और वापस चला लें। ध्यान दें, पैन में इतना ही डालें कि gulab jamun को फूलने की जगह मिल पाए। डालने के बाद इसे हल्के हाथों से चलाते रहें ताकि हर तरफ से ये बराबर पके और अंदर से भी अच्छे से पक जाए। चार से पाँच मिनट में ये फूल कर तीन गुना साइज में हो जाएगा। गोल्डन ब्राउन हो जाने तक इसे फ्राई करें। gulab jamun फ्राई हो चुका है। अब इसे गर्मा गर्म इसे हल्के गर्म चाशनी में डुबो दें। डालने के बाद भी ये थोड़ा फूलेगा, इसलिए फैले हुए पैन या कढ़ाई में ही चाशनी बनाएं। मैंने सारे gulab jamun को चाशनी में डाल दिया है। अब इसे आधे घंटे के लिए ऐसे ही रख दें ताकि अंदर से रस एकदम अच्छे से भींग जाए। सर्व करने के पहले इसे हल्का गर्म कर लें और फिर सर्व करें। आधे घंटे के बाद हमारा gulab jamun देखिए कितना परफेक्ट बन गया है। अब इसे एक बोल में निकाल लें। ऊपर से थोड़ा पिस्ता और गुलाब की पत्तियों से इसे गार्निश कर लिया। ये देखिए हमारा परफेक्ट gulab jamun रेडी है। को एक निकाल कर कट करके दिखाती हूँ। कितना रस भरा और Soft gulab jamun बना है।